here we have another question of linear equation, यह question थोड़ा सा different है, इसमें दोनों तरफ आप देखें कि डिविजन हो रही है, इस question को हम solve करेंगे by cross multiplication 2, और यह x plus 1 यहां 2 से multiply होगा, 3 और यह x plus 4 इस 3 से multiply होगा, solution कुछ इस तरह से होगा, यह 2 इस x को भी multiply करेगा, और 1 को भी, क्योंकि bracket है, इसी तरह right side पे भी, 12, अब same situation होगई, क्योंकि 3 x बड़ा है, तो यह जो x का term है, x के साथ होना चाहिए, हम इसको यहां लेके आ रहे हैं, 3 x इधर ही रहेगा, 2 x यहां आके, minus 2 x हो जाएगा, और यह 12 लेफ्ट पे आएगा, minus का 12, 2 में से 12 तो minus नहीं हो सकता है, लेकिन यह इस तरह से minus होता है, कि 12 में से हम 2 minus करते हैं, 10, और sign जो बड़ा term है, 12 जो बड़ा number है, उसका sign आएगा, 3 x में से 2 x minus होए, x, x is equal to minus 10, this is the answer,